पिछले एपिसोड में आपने देखा कि मालिनी के विष कन्या होने का सच उर्मिला को पता लग गया था, लेकिन अब मालिनी के हाथ से टूटा हुआ वो धागा भी काम नहीं कर रहा था। वहीं उर्मिला मालिनी से अब नफरत करने लगी थी और बदकिस्मती से उस तांत्रिक बाबा की भी मौत हो चुकी थी और मालिनी अब कमरे में बंद होकर रह गई थी और अपनी इस हाल पर वो बहुत दुखी थी। वहीं कॉलेज न जाने के कारण मानव मालिनी से मिलने उसके घर पहुंच जाता है। अब आगे रात के वक्त मानव चुपके से मालिनी के घर की चार दीवारी में चला जाता है।
हम्म अब कैसे जाऊं घर में? सीधा गया तो दिक्कत हो जाएगी। हम्म खिड़कियों से देखता हूँ।
मानव चुपके से बाहर की खिड़कियों से अंदर देखता है।
अरे, ये तो गेस्ट रूम है, दूसरी खिड़की से देखता हूँ।
मानव दूसरे कमरे की खिड़की से देखता है, वहां उसे मालिनी के सैंडल और कुछ कपड़े दिख जाते हैं।
ओ, लगता है यही है मालिनी का कमरा, लेकिन कमरे में कोई दिखाई नहीं दे रहा। अंदर जाता हूँ।
तभी मानव चुपके से खिड़की खोलकर कमरे के अंदर आ जाता है। उसे बाथरूम से पानी की आवाज आती है।
लगता है बाथरूम में है मालिनी। मैं बेड के नीचे छुप जाता हूँ।
तभी बाथरूम का दरवाजा खुलता है और मालिनी बाथरूम से बाहर निकलती है, लेकिन उसके पैर में जुराबे पहनी हुई थी।
ये मालिनी ने रात के वक्त पैरों में जुराबे क्यों पहन रखी हैं?
तभी मालिनी बेड के ऊपर बैठ जाती है और नीचे चेहरा करके रोने लग जाती है।
अरे, मालिनी रो क्यों रही है?
मालिनी अपने आप से कहती है, हे भगवान, मेरी सहायता करो, मुझे ठीक कर दो, मैं ऐसी जिंदगी नहीं जी पाऊंगी। <laughs> हे भगवान। ये सुनकर मानव काफी दुखी हो जाता है और मालिनी को रोता देखकर वो अचानक से बेड के नीचे से बाहर निकल आता है।
मालिनी, क्या हुआ तुम्हें? तुम क्यों रो रही हो?
मालिनी उसकी आवाज सुनकर चौंक जाती है और जैसे ही मालिनी चेहरा ऊपर करती है, मानव उसे देखकर हैरान रह जाता है।
ओ गॉड, मालिनी, ये तुम्हें क्या हो गया?
मानव, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? पागल हो? अंदर कैसे आ गए हो? जाओ यहाँ से।
मैं तो तुम्हें देखने आया था, तुम कॉलेज नहीं आ रही थी इतने दिनों से।
मैं अब कभी भी कॉलेज नहीं आ पाऊंगी।
लेकिन तुम्हें ये हुआ क्या है? तुम्हारा शरीर नीला क्यों पड़ गया?
मुझे इस बारे में तुमसे कोई बात नहीं करनी।
इसीलिए तुमने पैरों में जुराबे पहन रखी हैं।
हाँ, मुझे मेरे पैर देखना अच्छा नहीं लग रहा है, इसीलिए मैंने जुराबे पहन ली।
तुम रो मत मालिनी, सब ठीक हो जाएगा। बताओ ना, कैसे हुआ ये सब?
तुम जाओ यहाँ से और मेरा पीछा छोड़ दो, प्लीज।
नहीं, मैं तुम्हारा पीछा कभी नहीं छोड़ूंगा। मैं तुमसे प्यार करता हूँ।
मेरी शक्ल तो देखो, मेरा हाल तो देखो, मैं किसी के प्यार के लायक नहीं हूँ।
मैं सब ठीक कर दूंगा। मैं हूं ना तुम्हारे साथ, चिंता मत करो।
कहाँ ना जाओ यहाँ से और दोबारा मेरे सामने कभी मत आना।
मालिनी, मैंने तुमसे प्यार किया है और ये कोई चार दिन की आशिकी नहीं है जो तुम्हारे बुरे हाल में तुम्हें छोड़कर चला जाऊं।
ये बात सुनकर मालिनी और भी जोर जोर से रोने लग जाती है।
मालिनी, प्लीज चुप हो जाओ। कहा ना, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ।
तुम मेरी सच्चाई नहीं जानते मानव, जब जान जाओगे तो खुद ब खुद मेरी जिंदगी से चले जाओगे।
अच्छा बताओ फिर क्या है तुम्हारी सच्चाई जो मुझे तुमसे दूर कर सकती है?
मानव, मैं एक विष कन्या हूँ, एक नागिन की बेटी हूँ, मेरे अंदर जहर भरा है। ये सुनकर मानव हैरान हो जाता है और उसे मालिनी की बात पर यकीन नहीं हो रहा था।
क्या कह रही हो ये सब तुम? सच में ऐसा है क्या?
हाँ मानव, तुम्हारी कसम।
तो नागिन सच में होती है क्या?
हाँ, पहले मुझे भी नहीं पता था, लेकिन मेरा हाल देखकर मुझे यकीन हो गया।
तो इसका कोई तो उपाय होगा ना?
नहीं, कोई उपाय नहीं है, मैं हमेशा ऐसी रहूँगी।
तो मैं भी तुम्हारे साथ ही रहूँगा, चाहे तुम जैसी भी हो।
नहीं, क्या पता कहीं मैं नागिन बन के डस ना लूँ तुम्हें, मुझसे दूर रहो।
फिर से डरा रही हो, जैसे उस दिन कॉलेज में डरा रही थी।
उस दिन तो मैंने सिर्फ़ मज़ाक किया था, लेकिन मुझे क्या पता था ये बात सच है।
तुम चिंता मत करो।
तभी मालिनी के कमरे का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आती है। जल्दी से जाओ, कमरे में कोई आ रहा है, शायद पापा होंगे। मानव जल्दी से खिड़की से बाहर चला जाता है और कमरे में प्रभाकर खाना लेकर आता है।
बेटा, खाना खा लो।
मुझे भूख नहीं है पापा।
ऐसे भूखे रहने से तुम ठीक नहीं हो सकती, बल्कि और ज़्यादा बीमार हो जाओगी। फिर तुम्हें हॉस्पिटल लेकर जाना पड़ेगा। अब बताओ, जाना चाहती हो?
नहीं पापा, लेकिन मैं सच में बहुत परेशान हूँ। पता नहीं मैं कब ठीक होऊँगी, मैं ऐसे कैसे जी पाऊँगी।
चिंता मत करो बेटा, भगवान पर भरोसा रखो।
ठीक है पापा। ऐसे ही कुछ दिन और बीत जाते हैं और मानव रोज थोड़ी देर के लिए मालिनी से मिलने आता था और उसे हंसाता रहता था। मानव, तुम कितने अच्छे हो, मेरा ऐसा हाल देखकर भी तुम मुझे छोड़ नहीं रहे।
मैंने तुम्हें पहले ही कहा था कि मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूँगा, और मुझे यकीन है कि तुम जल्द ही ठीक हो जाओगी।
ठीक है मानव, अब तुम जाओ, काफ़ी देर हो गई है, पापा आते ही होंगे।
ठीक है मालिनी, फिर मिलते हैं, बाय।
वहीं प्रभाकर भी उर्मिला को समझाने की कोशिश करता है, लेकिन उर्मिला समझती नहीं है।
उर्मिला, पंद्रह दिन हो गए हैं, मालिनी बेचारी एक कमरे में ही पड़ी रहती है।
तो मैं क्या करूँ? ये सब आपके किए का नतीजा है।
जरा सोच कर तो देखो, तुमने बीस साल उसको अपनी बेटी की तरह पाला है, क्या तुम्हारे अंदर बिल्कुल भी ममता नहीं जागती?
मुझे उस वक्त नहीं पता था कि मैं एक विष कन्या को पाल रही हूँ, वरना मैं उसे इतना प्यार ही क्यों देती?
भगवान ने तुम्हें औलाद देते ही उसे अपने पास बुला लिया, ताकि तुम मालिनी को पाल सको। तुम्हारी भी बेटी ही हुई थी।
हाँ, लेकिन उस वक्त मुझे नहीं पता था कि मेरी बेटी इस दुनिया से चली गई।
उस वक्त तुम्हारी हालत इतनी खराब थी कि डॉक्टर ने मुझे तुम्हें सच्चाई बताने से मना किया था।
तो बाद में बता सकते थे, क्यों नहीं बताया?
लेकिन कैसे बताता, मौका ही नहीं मिला। उसी दौरान सातवें महीने में स्वरा की भी बेटी हो गई और बच्चा होते ही स्वरा की मौत हो गई।
क्या स्वरा की मौत हो गई?
हाँ उर्मिला, और स्वरा ने मुझे कसम दी थी कि तुम्हें औलाद का सुख मिलना चाहिए।
इसीलिए उसने अपनी बेटी मुझे तुम्हें सौंपने के लिए कहा।
ये सुनकर उर्मिला काफ़ी हैरान हो जाती है। ये सब आप क्या कह रहे हैं?
वही जो सच है, स्वरा को तुम्हारी चिंता थी। वो चाहती थी कि तुम्हें दुख ना हो, इसलिए मैंने मालिनी को तुम्हारी बेटी बनाकर तुम्हें दे दिया।
उर्मिला ये बात सुनकर रोने लग जाती है। जिस स्वरा से मैं इतनी नफरत करती थी, उसी ने मेरी झोली भरी।
हाँ अब रो मत उर्मिला, मालिनी तुम्हारी ही बेटी है, सिर्फ़ जन्म उसे स्वरा ने दिया है। अभी भी वक्त है, उसे अपना लो।
लेकिन वो एक साधारण इंसान नहीं है, मैं उसे कैसे अपनाऊं?
तुम सोचो, अगर तुम्हारी असली बेटी के साथ ये सब हुआ होता तो क्या तुम उसे ऐसे ही छोड़ देती?
नहीं, कभी नहीं छोड़ती।
तो फिर बताओ, क्या मालिनी ने कभी तुम्हारे साथ कुछ गलत किया? कभी तुम्हें लगा कि वो तुम्हारी बेटी नहीं है?
नहीं, कभी नहीं लगा।
तो तुम किस चीज़ का इंतज़ार कर रही हो? उस बेचारे की हालत बहुत खराब है, उसे तुम्हारे साथ की ज़रूरत है।
हाँ, आप सही कहते हैं, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मुझे माफ़। तभी उर्मिला भागती हुई मालिनी के पास जाती है और उसे गले से लगा लेती है। बेटी, मुझे माफ़ कर दे, मुझसे गलती हो गई, मेरी आँखों पर नफरत की पट्टी बंधी थी। कोई बात नहीं मम्मी, अब तो मैं आपको मम्मी कह लूँ ना? हाँ बेटी, मैं ही तेरी माँ हूँ, मैं तुझे ठीक कर दूँगी, तू चिंता मत कर। उर्मिला और मालिनी के बीच सब ठीक हो गया था। उसी रात सब सो गए थे। उठो मालिनी, ये सोने का वक्त नहीं है बेटा। आप कौन हैं? मैं यहाँ तुम्हारी सहायता के लिए आई हूँ। आप मेरी क्या सहायता करेंगी? चलो मेरे साथ जंगल में, वहीं तुम्हारी समस्या का हल होगा। लेकिन जंगल में तो मैं कभी भी नहीं गई हूँ, मुझे वहाँ जाने में डर लगता है। चिंता मत करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। लेकिन आप हैं कौन और मुझे बताइए तो सही। बस तुम ये सोच लो कि मैं तुम्हारा भला चाहती हूँ। ठीक है, बताइए कहाँ जाना है। मेरे पीछे पीछे आ जाओ। मालिनी स्वरा के पीछे पीछे चल पड़ती है और वो एक घने जंगल में खंडहर के पास पहुंच जाती है। तभी अचानक स्वरा गायब हो जाती है। आप कहाँ हैं, कहाँ हैं आप? लेकिन मालिनी बिल्कुल अकेली थी, इसीलिए वो बहुत डर जाती है और रोने लग जाती है। मम्मी, पापा, बचाइए मुझे, बहुत डर लग रहा है। तभी उसे कुछ जानवरों की आवाज आती है और वो जोर से चिल्लाने लगती है और अचानक उसकी आंख खुल जाती है।
बेटा उठो, क्या हुआ?
क्या हुआ? तुमने कोई बुरा सपना देखा क्या? हाँ मम्मी, बहुत बुरा सपना देखा था। एक औरत आई थी मेरे सपने में और उसने मुझे जंगल में छोड़ दिया, एक खंडर के पास।
खंडहर, कैसी दिखती थी वो औरत?
अजीब से कपड़े पहने थे। वो बोल रही थी कि सहायता के लिए आई हूँ।
वो ज़रूर स्वरा थी, वही आई थी तुम्हारे सपने में।
मुझे नहीं पता पापा, मैंने उन्हें कभी देखा ही नहीं। मुझे भी लगता है वो स्वरा थी, तुम्हारी सहायता के लिए आई थी।
लगता है जंगल में ही तुम्हारी समस्या का हल है, हमें वहाँ जाना होगा।
ठीक है पापा, लेकिन मैं अकेली नहीं जाऊंगी, मुझे बहुत डर लगता है। चिंता मत कर बेटा, हम साथ चलेंगे। तभी मालिनी, प्रभाकर और उर्मिला जंगल की तरफ चल पड़ते हैं और उसी खंडहर के पास पहुंच जाते हैं। पापा, ये तो वही खंडर था जो सपने में देखा था। तभी अचानक से वहाँ बहुत सारे सांप आ जाते हैं और उर्मिला और प्रभाकर को घेर लेते हैं। हे भगवान, सांप, पापा, ये सब क्या हो रहा है?
चिंता मत करो मालिनी, आगे तुम्हें अकेले ही जाना होगा। ये सांप हमें आगे नहीं जाने देंगे।
नहीं, मैं अकेले नहीं जा सकती।
कुछ नहीं होगा बेटा, तुम्हारी माँ की आत्मा तुम्हारे साथ है। तुम जाओ अब।
तभी मालिनी घबराते हुए अंदर जाती है। माँ, क्या आप यहाँ हैं? प्लीज़ मेरी सहायता कीजिए माँ। मालिनी ज़ोर ज़ोर से रोते हुए अपनी माँ स्वरा को बुलाती है। देखिए ना माँ, मेरा क्या हाल हो गया है, मैं कैसे ऐसी ज़िंदगी जीऊँगी? मेरी सहायता कीजिए। मालिनी अपनी माँ को बहुत पुकारती है और रोती है। कुछ ही देर में उसके चारों तरफ़ बहुत सारे सांप आ जाते हैं और तभी स्वरा की आत्मा उसके पास आती है। माँ, आप ही मेरी माँ है ना? हाँ बेटा, चिंता मत करो। तभी स्वरा उसके माथे पर हाथ रखती है, जिससे मालिनी बेहोश हो जाती है और सारे सांप मालिनी के शरीर से सारा जहर पी लेते हैं। थोड़ी देर में मालिनी को होश आता है और तभी प्रभाकर और उर्मिला भी वहाँ पहुँच जाते हैं। हे भगवान, तेरा लाख लाख शुक्रिया, मेरी बेटी ठीक हो गई है। देखो, इसका शरीर सही हो गया है।
हाँ उर्मिला, ये सब स्वरा ने ही किया है।
थैंक यू सो मच माँ, आपने मुझे ठीक कर दिया। बहुत बहुत धन्यवाद स्वरा, हम तुम्हारे एहसानमंद रहेंगे। अब मालिनी बिल्कुल ठीक हो गई थी और खुशी खुशी वो तीनों घर चले जाते हैं और अब मालिनी फिर से बहुत अच्छी ज़िंदगी जीने लगी थी। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी विषकन्या की कहानी? कमेंट बॉक्स में ज़रूर।